अस्सलाम वालेकुम गाइस, आज की वीडियो में मैं आप फ्रेंड्स को बहुत ही इजी वे से टैपर्स को एडजस्ट करना समझाऊंगा। मैंने पहले भी वीडियोस बनाई हुई है टैपर्स को एडजस्ट करने पर, पर उसमें मैंने फीलर गेज यूज़ की थी। अब जिस पॉइंट पर आके मैंने फीलर गेज को अपने वाल्व और अपने टैपर एडजस्टर के दरमियान में डाला था तो वहाँ पर काफ़ी लोग कंफ्यूज हो गए थे कि ये इसमें कितना हार्ड जाए और कितना सॉफ्ट जाए। तो आज मैं आपको बहुत ही ईजी तरीके से समझाऊंगा। उससे पहले मैं इस बाइक को स्टार्ट करता हूँ और आपको उसकी साउंड चेक कराता हूँ। और उससे भी पहले मैं आपको ये बता दूँ कि एक इंजन के लिए टैपर्स बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर हमारे इंजन के टैपर्स सही तरीके से एडजस्ट ना हो तो हमारी बाइक काफ़ी गर्म भी होती है और काफ़ी घुटी घुटी चलती है, जिसकी वजह से जो बाइक की जो फ्यूल कंजप्शन है वो काफ़ी बढ़ जाती है। तो टैपर्स लाजमी आपने चेक करने होते हैं। मैं अपनी बाइक को पहले स्टार्ट करता हूँ और आप इसकी बात सुनिए। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने आवाज़ सुनी है कि इसमें एक टिक टिक की आवाज़ आ रही है, शायद कैमरे में इतना फील ना हुआ लेकिन टिक टिक की आवाज़ आ रही है, तो उसको हमने दूर करना है, ठीक है। इसका मतलब ये कि हमारे टैपर थोड़े से लूज़ है, तो मैं इसको एडजस्ट करूँगा और आपको ईजी तरीके से समझाऊंगा। पहले हमने फीलर गेज एक यूज़ की थी, अब फ़र्क सिर्फ इतना है कि हमने दो फीलर गेज यूज़ करनी है। उनको इस्तेमाल करके हम इसको बहुत ईजी तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको एडजस्ट करने के लिए जो जो पार्ट्स पहले खोलने ज़रूरी होते हैं पहले हम उनको खोल लेते हैं। मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ, लेकिन फिर भी बता दूँ क्योंकि कुछ व्यूअर्स नए आते रहते हैं। तो सबसे पहले हमने गियर लीवर खोलना है, इसका ये वाला हमने बोल्ट खोलना होता है। इसको लगती है टेन नंबर की की या टी। उसके बाद हमने एट नंबर की टी से ये तीन बोल्ट खोलने होते हैं, ठीक है। एक ये, एक ये और एक ये। इसका ये वाला है ही नहीं, फिर ये बाहर को आ जाएगा। उसके बाद सेवनटीन नंबर की स्पैनर से हमने एक ये खोलना होता है टैपर कवर, और एक ये वाला नीचे वाला, ठीक है। इनको मैं खोलता हूँ, उसके बाद हम आते हैं अपनी मेन बात पर। ये खुल गया, उसके बाद ये, उसके बाद टैपर्स कवर, इसको लगती है सेवनटीन नंबर की स्पैनर, ठीक है। एक ये टैपर कवर होता है और सेम इस तरह से नीचे भी होता है।
और जो नीचे वाला टैपेट कवर होता है इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल भी होता है। जब हमने फीलर गेज इसके अंदर डालनी है ना, तो उससे पहले हमने फीलर गेज में थोड़ा ऑयल लगाना होता है, तो हम यही वाला ऑयल लगा लेंगे थोड़ा सा, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमने इसकी टाइमिंग करनी होती है, ठीक है। तो इस मैग्नेट के ऊपर थोड़ा सा रस्ट लगा हुआ है, तो मैं टाइमिंग यहाँ से करता हूँ और आपको दूसरी बाइक के पास लेके जाता हूँ। उसका मैग्नेट थोड़ा साफ है तो मैं आपको वहाँ से उसकी टाइमिंग दिखाता हूँ। आपने सेम अपनी बाइक की वैसे ही टाइमिंग करनी है।
फ्रेंड्स, टैपेट्स को एडजस्ट करने के लिए हमें अपने पिस्टन को टॉप पर लेके आना होता है। इस मैग्नेट की मदद से हमें पता चलता है कि हमारा इंजन का जो पिस्टन है वो टॉप पर है या नहीं है। अब ये दूसरी बाइक का मैग्नेट है, ये उस बाइक का नहीं है जिस पे मैंने टैपेट्स एडजस्ट करने हैं। क्यों? क्योंकि उसके यहाँ पर कुछ निशान लगे हुए थे तो आपको समझने में थोड़ी सी परेशानी होनी थी। तो ये बाइक का मैग्नेट भी साफ़ है और इसके यहाँ पर निशान है ये भी बिल्कुल साफ़ तरीके से ज़ाहिर हो रहा है। तो मैं इस पर आपको समझाऊँगा। आपने इस पूरे मैग्नेट को घुमाना है अपने हाथ से ही, ठीक है। एक पॉइंट पर आके ये थोड़ा सख्त हो जाएगा, लेकिन आप जब घुमाएगा ज़ोर से ना तो ये देखिए यहाँ पर सख्त हो गया। यहाँ पर ना आप अपने यहाँ पर गौर कीजिए, ये एफ़ लिखा हुआ है और एक टी लिखा हुआ है, ऐसे ही है। ये टी लिखा हुआ है, ये टी लिखा हुआ है ना, इसके साथ एक लाइन है, ये टी के साथ लाइन है, ठीक है। एक ये लाइन होगी और एक ये जो इंजन का पार्ट है इसके ऊपर ये निशान है, ठीक है। ये हर बाइक में होता है, ये ऐसे नहीं कि किसी बाइक में ना हो, ये हर बाइक में होगा। ये जो निशान है ना इसके सामने ये टी आना चाहिए, टी के साथ वाली लाइन, टी के साथ वाली लाइन इसके सामने आए, ठीक है। यहाँ पर आपने छोड़ देना है। अब इससे होगा क्या कि जो हमारे दोनों वाल्व्स हो गए, जो हमारा पिस्टन है वो टॉप पर आ जाएगा और जो हमारे दोनों वाल्व्स हो गए ना, आउटलेट और इनलेट, ये दोनों जो हमारे वाल्व्स है ये भी बंद हो जाएंगे, ठीक है। फिर हमारे टैपेट्स फ्री हो जाएंगे और हम उसको ईजिली एडजस्ट कर पाएंगे। ये काम हो गया। अब इसके बाद हमने इसका एडजस्ट करने हैं टैपेट्स।
तो फ्रेंड्स टाइमिंग करने के बाद चाहे ऊपर वाला टैपेट हो या चाहे नीचे वाला हो, दोनों की क्लियरेंस हमने सेम रखनी है। अब टैपेट्स को एडजस्ट करने के लिए हमें कौन कौन सी चीज़ें चाहिए यहाँ पर? सबसे पहले तो हमें चाहिए नाइन नंबर की ये स्पैनर, ठीक है। ये आपको आराम से मिल जाएगी सिक्सटी टू एटी रुपीज़ की। उसके बाद एक टैपेट की, इससे अच्छी भी आती है, ये इसकी प्राइस है फिफ्टी रुपीज़, ठीक है, इससे अच्छी भी आती है मार्केट में। उसके बाद आपको सबसे पहले तो ये जानना है कि आपकी जो बाइक का इंजन है उसकी जो वाल की जो क्लियरेंस है वो कितनी रिकमेंडेड है। सबसे पहले हम बात करते हैं सेवेंटी की। अगर सेवेंटी टू थाउजेंड थर्टीन से नीचे का मॉडल है तो उसको लगती है zero point zero eight M M की फीलर गेज है, यानी कि जो उसके वाल्व और टैपर एडजस्टर के बीच की जो क्लियरेंस होती है वो ज़ीरो पॉइंट एट एम एम होगी। और अगर आपकी बाइक का मॉडल टू थाउजेंड थर्टीन से ऊपर का है तो उसको लगेगी ज़ीरो पॉइंट टेन एम एम की फीलर गेज है, ठीक है। यानी कि उसका जो टैपर एडजस्टर और जो उसके वाल है उसके बीच का जो गैप होगा वो ज़ीरो पॉइंट टेन एम एम होगा। तो अपने हिसाब से आपको फिलर गेज लेनी है। ये ओल्ड मॉडल है, इसको लगेगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट एम एम की फिलर गेज, तो हम इसको लेकर चलते हैं। तो अगर आपकी बाइक का मॉडल न्यू है तो उसको लगेगी ज़ीरो पॉइंट टेन एम एम की फिलर गेज, तो आप वो ले सकते हैं, लेकिन इसको लगेगी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट एम एम की। अब मार्केट से आप ले सकते हैं, ठीक है, एक भी, लेकिन मेरे पास ये पूरा सेट है। अब जो इस बाइक है इसके रिकमेंडेड कितनी है, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट एम एम, तो इसको मैं, इसकी जो क्लियरेंस है ये मैंने इतनी ही रखनी है। लेकिन अगर आपको सही तरीके से समझ ना आए तो आपने पता ही करना है, अब मैं रखता हूँ, सबसे पहले देखिए मैं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फीलर गेज है, ठीक है। उसमें ये, ये वाली जो फीलर गेज है ये है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट, ठीक है। इससे हमने यहाँ पर इसको एडजस्ट करना है। अब एडजस्ट जब करना है, जब मैंने इसको ऐसे ऐसे करना है तो आप यहाँ पर बहुत परेशान हुए थे कि कितना इसमें हार्ड है कितना सॉफ्ट है। तो आपने ये वाला एडजस्ट करने के बाद आपने इससे अबव नंबर, इससे कोई भी ऊपर का नंबर हो, आपने वो भी डाल के देखना है कि वो उसमें जानी नहीं चाहिए। जैसे कि इसकी रिकमेंडेड कितनी है, इसकी रिकमेंडेड है zero point zero eight M M, ठीक है। उससे अगला नंबर कितना है, ज़ीरो पॉइंट टेन एम एम। तो अब मैं क्या करूँगा कि मैं इस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट, ये जो मेरी zero point zero eight M M की फिलर गेज है, इससे मैं यहाँ पर टैपर एडजस्ट करूँगा, ठीक है। ये इसी तरीके से अंदर जाएगा। उसके बाद जो इससे ऊपर का नंबर है ज़ीरो पॉइंट टेन एम एम, ठीक है, ये इसके बीच में बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। मैं अभी आपको ज़बानी बता रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको करके भी दिखाऊंगा, ठीक है। दोबारा सुनिए, जब मैं इसकी क्लियरेंस यहाँ पर करूँगा तो ये zero point zero eight M M की है, ठीक है, फिलर गेज। जब मैं ये इसके बीच में डालूंगा, ये तो आराम से मैं डाल के एडजस्ट कर लूँगा, ठीक है, ये आराम से जा रही होनी है। अब मुझे यहाँ पर कैसे पता लगेगा कि ये कितनी आराम से जाए और कितनी ये हार्ड जाए। ये करने के बाद मैं ये इससे ऊपर का नंबर है ये वाला, ये भी मैं इसके अंदर डाल के चेक करूँगा कि ये बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, ठीक है। अब क्योंकि इसकी रिकमेंडेड ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट है, ये जाएगी आराम से, इससे ऊपर का नंबर ज़ीरो पॉइंट टेन एम एम है, तो ये बिल्कुल भी नहीं जानी चाहिए। अब मैं आपको करके दिखाता हूँ। सबसे पहले स्टेप में हमने नाइन नंबर की ये लेकर स्पैनर, इसको एक दफ़ा लूज़ कर देना है, ठीक है। जैसे ऊपर एडजस्ट करूँगा वैसे नीचे वाला भी करना है हमने। तो ये देखिए, ये एक दफ़ा लूज़ कर लिया। उसके बाद आपने इस बाइक की रिकमेंडेड मैंने पहले ही बताया ज़ीरो पॉइंट एट है, तो मैं ये वाली फिलर गेज पहले रखूँगा। इसको थोड़ा सा हमने आयल भी लगाना था कि हमारी फिलर गेज ख़राब ना हो। आयल कौन सा लगाना है, ये टैपर कवर वाला है, मैंने कहा पहले ही बताया, ठीक है। ये थोड़ा सा लेकर दोनों साइडों पर लगा लेते हैं। अब इसको रखते हैं इसके बीच में। ये देखिए ये जा रहा है, ये बस इसमें इजी तरीके से इस तरह जा रहा हो, ठीक है। आपने वहाँ तक टाइट करना है। ये देखिए यहाँ पर मुझे फील हो रहा है कि ये काफ़ी हार्ड हो गया, ठीक है। मैं इसको दोबारा से लूज़ करूँगा थोड़ा सा। ये देखिए यहाँ पर मुझे फील हो रहा है कि ये ईजी तरीके से जा रहा है। अब बहुत ईजी भी नहीं जाना चाहिए। अब यहाँ पर आके आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कितना इसके अंदर ईजी जाना चाहिए। आप देखिए ये यहाँ पर जा रहा है, ये जाना चाहिए, ठीक है। इसका रिकमेंडेड ये है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट, तो ये इसके अंदर आराम से जा रहा है, ठीक है, ये जा रहा है, ठीक है, इसको जाना चाहिए। उसके बाद जो इससे ऊपर का नंबर है, एक मिनट, ज़ीरो पॉइंट टेन नंबर की ये जो फीलर गेज है। अब इसके बाद ये जो इसके ऊपर का नंबर है ज़ीरो पॉइंट टेन, ठीक है, ये इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। ये देखिए मैं कोशिश कर रहा हूँ, ये जा नहीं रहा इसके अंदर, ठीक है, यानी कि ये नहीं जा रहा और जो इसका रिकमेंडेड ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट है ये जा रहा है। इसका मतलब है ये आप, अब बिल्कुल सही है, ठीक है। अब मैं इसको दोबारा से अंदर डालता हूँ और ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर आके मैं इसको टाइट कर देता हूँ, इसको यहाँ पर ऐसे रख देते हैं हम, और सबसे पहले ये नाइन नंबर के स्पैनर से इसको यहाँ पर रखेंगे। ये जो आपकी टैपर की है इसको आपने यहाँ पर रखना है, इस टैपर की को आपने नहीं हिलाना, ठीक है, और इससे आपने टाइट कर देना है। एक दफ़ा मैंने इसको टाइट कर दिया, ये देखिए तो ये देखिए टाइट हो गया है। अब आप दोबारा से तसल्ली कर लें कि ये ठीक है कि नहीं है। ये देखिए zero point zero eight number की जो ये फिलर गेज आई है आराम से जा रही है इसके अंदर, ठीक है। उसके बाद जो इससे ऊपर का नंबर है ये जा नहीं रहा, ठीक है। ये देखिए मैं कोशिश कर रहा हूँ तो ये अंदर जा नहीं रहा। तो ये देखिए ये नहीं जाना चाहिए और जो इसका रिकमेंडेड है वो जाना चाहिए। अब ये तो इस बाइक के लिए हो गया। अब बिल फ़र्ज़ आपकी जो बाइक है उसकी रिकमेंडेड कितनी है, वो न्यू मॉडल का हो, उसका रिकमेंडेड हो zero point ten M M. तो आपने यह करना है कि ये देखिए इसमें और भी काफ़ी ज़्यादा है, ये ज़ीरो पॉइंट टेन है ना, तो ये आपने डालना है। अब बाइक, अब इस बाइक की बात नहीं हो रही, इस बाइक की तो सेटिंग हो गई है। अब आपका अगर न्यू मॉडल है उसकी ज़ीरो पॉइंट टेन एम एम इसके अंदर जानी चाहिए, ठीक है, इसी तरीके से जैसे कि हमारी ज़ीरो पॉइंट एट जा रही थी। अब इससे ऊपर का नंबर ज़ीरो पॉइंट ट्वेल्व नहीं जाना चाहिए, ठीक है, आपने वो फिलर की ले लेनी है। आपकी बाइक बिल फर्ज अगर आपका न्यू मॉडल है उसको लगनी है ज़ीरो पॉइंट टेन की, तो आपने ज़ीरो पॉइंट टेन की भी लेनी है और ज़ीरो पॉइंट ट्वेल्व की भी ले, ले आनी है, ठीक है, एहतियातन, ताकि आप आराम से चेक कर लें। तो और अगर आपका ओल्ड मॉडल है तो आपने एक ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट के लिए आनी है और एक ज़ीरो पॉइंट टेन के लिए आनी है। अब बिल फर्ज न्यू मॉडल है तो क्या करना है आपने ज़ीरो पॉइंट टेन एम एम की, ठीक है, फिलर के जो ये आराम से जा रही है उसके अंदर, ठीक है, और उससे जो ऊपर का नंबर है ज़ीरो पॉइंट ट्वेल्व वो बिल्कुल भी इसके अंदर नहीं जाना चाहिए। ये ऐसे आपकी सेटिंग हो जाएगी।
फ्रेंड्स ये देखिए जैसे हमने ऊपर वाले की सेटिंग की है ना, जिस तरीके से मैंने आपको इसका समझाया है, सेम इसी तरीके से आपने नीचे वाले की भी सेटिंग करनी होती है, कोई फ़र्क नहीं है। जैसे मैंने आपको ये समझाया ना कि इसका आपने कैसे सेटिंग करनी है फिलर गेज रख कर, वैसे ही आपने नीचे वाले टैबलेट की भी करनी है। अब मैं वो भी करता हूँ और आपको दिखाता हूँ, लेकिन समझाने के बाद यहाँ पर ख़त्म हो गई थी क्योंकि सेम इसी तरीके से हमें नीचे वाली करनी होती है।
तो फ्रेंड्स ये देखिए ये नीचे वाला हमारा टैबलेट है, कोई फ़र्क नहीं है, वैसे ही करना है। मैं करता हूँ अब यहाँ पर सबसे पहले हम इसको लूज़ करेंगे, रिकमेंडेड फिलर गेज रखेंगे, यहाँ से इसको इतना एडजस्ट करेंगे कि ये इसमें इतना हार्ड भी नहीं जाए और इतना ईजी भी नहीं जाए। एक दफ़ा हम अपने अंदाजे के मुताबिक कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मुझे महसूस हो रहा है ये जा रहा है, इसका recommended zero point zero eight feeler gauge इसके अंदर इजी तरीके से जा रहा है। इससे जो ऊपर का नंबर है ज़ीरो पॉइंट टेन वो इसमें नहीं जाना चाहिए। तो ये ज़ीरो पॉइंट टेन है। तो ये देखिए ये इसमें नहीं जा रहा, ठीक है, इसका मतलब ये सेटिंग ठीक है। आप यहीं पर रख कर हमने इसको टाइट कर देना है। ये जो आपकी टैपट की है ये बिल्कुल ना हिले और इससे आपने नाइन नंबर के स्पैनर से आपने टाइट कर देना है। नीचे वाला टैपट में मैंने आपको इतना एक्सपीरियंस से नहीं बताया क्योंकि प्रोसीजर सारा सेम है, जैसे ऊपर वाला करना है वैसे नीचे वाला आपने करना है। तो ये देखिए ये एडजस्ट हो गया है। तसल्ली के लिए आप नीचे वाला भी और ऊपर वाला भी टैपर दोबारा से चेक कर लें। उसके बाद आपने इन दोनों कैप्स को बंद कर देना है।
और इसको भी आपने बंद कर लेना है। उसके बाद आपने अपना मैग्नेट भी बंद कर लेना है और अपना जो आपका गियर लीवर है उसको भी अपने बोल्ट लगा देना है। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको उसकी आवाज़ चेक कराता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल अब स्मूथ हो चुकी है बाइक। तो बस यही थी आज की video. Thanks and bye bye.